हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक नया आर्ट पीस बनाने वाले हैं जिसके लिए आपको फुल वीडियो देखना पड़ेगा और उसे स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे हमने एक एमडीएफ बोर्ड लिया है जिसकी थिकनेस है 5 एम mm और जिसका साइज़ है 16 इंच। आज हम यहाँ पे क्ले और Resin का कॉम्बिनेशन देखने वाले हैं। तो ये जो है ये मैंने क्ले ऑनलाइन परचेज़ किया था जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। इसमें इन्होंने मुझे टेन का सेट दिया हुआ था। दोनों को मिक्स करने के बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये एयर ड्राई क्ले है, ये हवे से ड्राई हो जाता है। इसमें जो इन्होंने दिया था ये ब्लू का टेन पैकेट था और ये जो रेड वाला पैकेट है ये टेन था। दोनों को जब आप मिक्स करते हैं उसके बाद ही आपको इसे यूज़ करनी है। तो मैंने इसमें से थोड़ा थोड़ा सा ही क्वांटिटी पहले मिक्स किया है। सारा आपको एक साथ में नहीं मिक्स करना है क्योंकि आपको पता नहीं है कि आपको कितना यूज़ होने वाला है। फिर जो बच जाएगा वो वेस्ट चला जाएगा, इसके लिए आप थोड़ा थोड़ा ही मिक्स कीजिए। मैंने इन दोनों को थोड़ा थोड़ा लेके अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर दिया है। जब तक आपको इस तरह से मिक्स करना है कि जब तक इसके दो अलग अलग कलर हमें दिखाई ना दे, वो एक ही में आ जाए। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद ये थोड़ा सा स्टिकी हो रहा था तो इसके लिए मैंने यहाँ पे पाउडर का यूज़ किया है। आप कौन सा भी पाउडर यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद मुझे यहाँ पे लंबी लंबी लाइनें बनानी है, मतलब तो इस तरह से मैंने रोल करते हुए लाइन बनाई है। ये देखिए, हमें यहाँ पे हल्के हाथ से इस तरह से धीरे धीरे इस तरह से रोल करना है और इस तरह से हमें लंबी लंबी लाइनें बना लेनी है। मैंने यहाँ पे बहुत सारी लाइनें बनाई हैं, आपको भी बहुत सारी बनानी है। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपको एक ही साइज़ का बनाना है, आप छोटा बड़ा बना सकते हैं और उसके बाद जो इसकी थिकनेस भी रहेगी वो भी कम ज़्यादा चल जाएगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर मैंने देखिए बहुत सारी बना ली है। अब मुझे एमडीएफ बोर्ड के ऊपर काम करना है। यहाँ पे मैंने जो ट्री मुझे बनाना था तो मैंने जो है पेंसिल से पहले ही मार्किंग कर ली है। यहाँ पे ट्री बनाने के लिए जो भी शेप आपको बनानी है वो इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। मैंने भी यहाँ पे पेंसिल से मार्क कर लिया था, उस हिसाब से मैं ये जो क्ले है इसे मैं लगाने वाली हूँ। हमने जो लाइन ड्रॉ की है उसमें हमें पहले ग्लू लगा लेना है और उसके बाद यहाँ पे क्ले को इस तरह से लगा लेना है। ये लाइनें हमें उस लाइन के ऊपर लगा लेनी है और इस तरह से जो लास्ट का है उसे थोड़ा सा कॉर्नर वाला शेप दे देना है, थोड़ा राउंड कर देना है ताकि वो अच्छा लगे। इस तरह से हमें जो ट्री का नीचे का भाग है लाइन लाइन करते हुए ही ट्री को शेप देना है। यहाँ पे हमें और कुछ अलग से डिज़ाइन नहीं बनानी है, बस जो लाइन है उसी को एक साथ चिपका के उसके बाद उसकी जो ब्रांच है उसको अलग-अलग कर देना है। देखिए इस तरह से।
इसी तरह से हमने जितनी भी लाइनें ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें इसे लगा लेना है। इस तरह से आपको पहले ग्लू लगानी है और उसके बाद क्ले को इस तरह से धीरे-धीरे करके लगा लेना है और उसके बाद जो साइड का भाग है उसे कॉर्नर का शेप दे देना है। ये देखिए हमने सारे लाइनों को इस तरह से लगा ली है क्ले की। अगर आपने जो रोल किया है वो कम पड़ रहा है तो और कर लीजिएगा। उसके बाद जो ये ट्री का बीच का आपको दिख रहा है, यहाँ पे जगह बच गई थी तो वहाँ पे मैंने छोटी-छोटी सी लाइनों को क्ले की लगा ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे सिल्वर कलर इसके ऊपर ट्री के ऊपर किया था, जो क्ले है उसके ऊपर, लेकिन मुझे सिल्वर कलर कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आया तो इसलिए फिर मैंने डेको मार्कर लेके और उसके ऊपर गोल्ड कलर कर दिया। जो गोल्ड कलर था वो ज़्यादा अच्छा लग रहा था, इसके लिए मैंने इसके ऊपर गोल्ड कलर किया है। यहाँ पर जो मैंने सिल्वर और गोल्ड कलर किया है ये क्ले को अच्छी तरह से ड्राई होने के बाद ही किया है। आप भी उसके बाद ही कीजिएगा ताकि क्ले हमारा ख़राब ना हो जाए। और उसके बाद यहाँ पे मैंने 120 ग्राम Resin लिया है और उसके अंदर मैंने सिल्वर मीका पाउडर जो होता है उसे मैंने यहाँ पे मिक्स कर दिया है और उसमें थोड़ा सा वाइट पिगमेंट भी मिक्स किया है ताकि ये कुछ अलग कलर तैयार हो जाए। यहाँ पे ये देखिए ये किस टाइप का लग रहा है। उसके बाद हमें यहाँ पे जो हमने क्ले से जो डिज़ाइन बनाई हुई है उसके ऊपर Resin को नहीं डालना है। हम इसलिए Resin बाद में डाल रहे हैं क्योंकि हमने जो गोल्डन कलर किया है वो भी यहाँ पे साइड साइड में दिख रहा है और उसके बाद कहीं लग गया है तो वो भी इस क्ले के डालने से हम ये Resin के डालने से यहाँ पे छुप जाएगा और जो हमारा जो क्ले जो चिपका हुआ है वो भी अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। इस तरह से करने से ये जो art piece है उसके ऊपर हमारा फिनिशिंग अच्छा दिखेगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे क्ले Resin को बाद में डाला है। तो यहाँ पे हमें Resin को लेना है और इस तरह से इस, आपको इसे स्टिक की हेल्प से ही धीरे-धीरे इस तरह से फैलाना है ताकि जो हमारा Resin है ये क्ले के ऊपर ना चला जाए। अगर जाता भी है तो आप उसे साफ़ कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसी समय साफ़ करिएगा, बाद के लिए मत छोड़िएगा। आपको तो पता है कि Resin सूख जाता है। और उसके बाद हमने धीरे-धीरे करते हुए इस तरह से सारे जगहों पे Resin को फैला दिया था और उसके बाद जो साइड का भाग है उसे हमने अपने हाथों से इस तरह से फैला दिए थे। यहाँ पर मेरा थोड़ा सा वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया है। जब मैंने ये Resin को डाला था उसी समय हमें इस स्टोन को ऐसे लाइन की तरह सब जगह पे डाल देनी है। आप यहाँ पे वीडियो में देख सकते हैं कि ये जो स्टोन है, ग्लास क्रिस्टल जो है, वो मैंने किस तरह से डाले हैं। और उसके बाद यहाँ पे जब ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए तो हमें यहाँ पे ग्लास कलर का यूज़ करना है। ग्लास कलर आपको ईज़िली आपके शॉप में मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं। उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर रहते हैं। तो मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर, रेड कलर और जो हमारा ब्राउन कलर था वो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और कहीं-कहीं पे इसे लगा लिया है।
अब मुझे यहाँ ग्लास कलर को भी अच्छी तरह से सूखने देना है और यहाँ पे मैंने फिर से 120 ग्राम Resin लिया है और इसके ऊपर मैंने इसे डाल दिया है। और जो हमारा क्ले है इसके ऊपर भी हमें इसे Resin को डाल देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और उसके बाद यहाँ पे अच्छी तरह से हमें Resin को फैला देना है। हमें यहाँ पे डैब डैब करते हुए फैलाना है क्योंकि जो हमने ग्लास चिप्स डाले हुए हैं उसमें छोटे-छोटे जगहों पे रह जाते हैं, तो अगर हम डैप करेंगे तो उसके अंदर भी Resin हमारा चला जाएगा और अच्छी तरह से ये सेट हो जाएगा। और उसके बाद हमें इसे 24 आवर्स के लिए इसी तरह से ड्राई होने के लिए रख देना है। और ये जो हमारा साइड का पार्ट है एमडीएफ बोर्ड का, इसे मैंने सिल्वर डेको मार्कर से कलर कर दिया है ताकि इसके ऊपर एक और अच्छा इफ़ेक्ट दिखाई दे। अब हमने इसे 24 आवर्स के लिए इसी तरह से छोड़ दिया है ये, ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। ये देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है आपको। जो ये इसका बैक साइड है एमडीएफ बोर्ड का, यहाँ पे जो ड्रिप लगी होगी उसे आपको हॉट ग्लू गन से निकाल लेना है और उसके बाद यहाँ पे एक्रेलिक कलर आपको बैक साइड में कर लेना है। इसके बाद आपका जो आर्ट पीस है वो बिल्कुल रेडी है। ये देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है। अगर आप भी ये आर्ट पीस अपने घर के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं, या आप हमें ऑर्डर देना चाहते हैं तो आप इसे कस्टमाइज़ करा सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी इंक्वायरी करनी हो या आपको कोई क्वेरीज़ हो तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए और वहाँ पे डीएम कीजिए। Thank you for watching. Do like, share and subscribe.